अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं भुट्टा नहीं लच्छी। जी हाँ, जो लोग पंजाब में रहते हैं उनको तो लच्छी का अच्छी तरह से पता होगा, और जब हम भी पंजाब में रहते थे तो हमने भी बहुत खाई है लच्छी, पर यहाँ सिंध में जब से आए हैं तो यहाँ लच्छी मिलती नहीं, यहाँ भुट्टा ही मिलता है, तो सोचा घर में ही बनाते हैं लच्छी। तो चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो जी यहाँ पे दो लच्छी नहीं है और इसके जो छिलके हैं जितने भी थे वो सब उतार लिए, बस ये हल्की सी बस एक ही लेयर छिलके की रह गई, आपको अंदर से भुट्टा जो हमारी लच्छी है दिख रही होगी। तो बस हमने करना सिर्फ इतना आसान सा काम है। ये देखिए कितने सारे छिलके इसके इन दो छल्लियों के या भुट्टों के निकले। तो खैर एक बर्तन में हमने पानी लिया है, उसके ऊपर हमने स्टीमर रखा है और इसके ऊपर जो हमारी ये जो लच्छी है जिसका बस एक ही स्किन ऊपर की रही है उसको हम इस स्टीमर के ऊपर रखेंगे, इसको कवर करेंगे और इसको स्टीम करेंगे तकरीबन तीस से तीस से पैंतीस मिनट। तो स्टीम करने के बाद ये देखें हमारी लच्छी जो है बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको देख लेते हैं। देखिए हल्की सी स्किन यहाँ से हमने हटाई है, इसकी छिलका हमने हटाया और ये देखिए अंदर से हमारी लच्छी। तो बस इसको हमने बाहर निकाल लिया। अब ये बहुत गर्म है, जब ये ठंडी हुई है तो देखिए इसका छिलका हमने रिमूव कर देना है, निकाल देना है और जो इसके बाल वाले हैं वो सब उतार देने हैं। तो इसके बाद हमने लीमू लिया है, लीमू में हमने लगाया है चाट मसाला। अब आपको जितना मसाला पसंद है, जितना खट्टा पसंद है, उस हिसाब से अपनी लच्छी को टेस्ट दें, जायका दें, अच्छी तरह से उसको नहला दें लीमू और मसाले के साथ। और ये मज़ेदार सी लच्छी खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। यकीन माने जब ये लच्छी बनी थी ना तो उसकी खुशबू से मुझे पुराने पंजाब के दिन याद आ रहे थे अपने, खुशबू से ही इतनी मज़ेदार लग रही थी ये। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा, इतनी ईजी और क्विक सी रेसिपी। तो लाइक शेयर कमेंट बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी और क्विक ईजी और इंटरेस्टिंग रेसिपी में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।